कि रिया चक्रवर्ती को बॉंबे हाई कोर्ट से जमनत मिलें इस घटना ने मीडिया को सुपारी गैंग में बदल दिया है कुछ समय पहले हमने मीडिया को एक हे मुद्ध को खीच से देखा जो की था सुशान सिंग राजबूत का केस इस केस में सबसे बड़ा नाम थी रिया चक्रवती साथ अक्तूबर 2020 को बंबे हाई कोट ने अभिनेतरी रिया चक्रवती को कुछ शर्तों के साथ जमानत दे दी है अब तो एम्स की रिपोर्ट साफ बता रही है कि ये मर्डर नहीं सुसाइड था CBA की रिपोर्ट भी एम्स की रिपोर्ट से मिलती है ऐसे में जुदेश के जंता ने करोना, बेरुसकारी, चाइना, अर्थववस्ता जैसे मुद्दों को छोड़ एक ही मुद्दे को मेडिया द्वारे उठाते देखा था तो वे क्या था? घंटो डिबेट इस मुद्दे पर चली कि रिया ने सुशाइड को कैसे मारा और कौन-कौन इसमें शामिल था रिया चक्रबर्ती गिरफतार हो गई है आखिरकार रिया गिरफतार हाला कि ये गिरफतारी ड्रग्स केस में हुई है चुशाइड के पच्चिस लोगों के नाम शामिल है बॉलिवुड में ड्रग्स का बिग बॉस कौन है? क्या शुशाइड की मौत की कड़ी की मौत की कड़ी दिशास से जुड़ेगी? क्या उमीद रखे इस विसरा रिपोर्ट से क्या तस्वीर साफ होगी? आपको याद होगा जब रिया गरिफतार हुई थी तो मीडिया ने उने किस तरह घेर रखा था वैसे तो सभी चैनल इसमें शामिल थे सुशांत को इंसाफ दिलाने के मामले में लेकिन रिया को गलत साबित करने में सबसे आगे रहे रिपब्लिक चैनल और उस चैनल में रिया की गिरफतारी की खुशी साफ देख रही थी वै गिरफतारी शुशांत केस में नहीं बलकि ड्रग केस में हुई थी पर खुशी साफ देखने को मिली थी और उनको मेसेज मिल चुका है तो बाहर जब आएंगे तो आपको देखकर तो भागने वाली है बेलकुल विठाया बटेंगे आप तो वहाँ पे फॉलो कर रहे हैं लोग तो आपको भी पूछ से रहोंगे दोस्तों प्रदी बंदारी लाइव रही है फूल फ्ल फ्रेम हम प् इसके लावा मीडिया द्वारा सुशांत केस पर हो रही कवरेज को लेकर कई सवाल तो खड़े होने ही लगे थे इंडिया टूडी के पत्रकार राजदीप सर्दसाई ने एम्स की रिपोर्ट के बाद रिपब्लिक चैनल की अलोचना भी की तो खड़े कि भी दूड़े हो रिया चाखरबटी रिप्लिक बात रिपोर्ट के रिपोर्ट बाद रोड़ा तो जाओ तो यह प्रवारा प्त्त्र की है इस ब्सक्त्र कीव लेकर 14 इसके लावा Zee News के वरिष्ट पत्रवकार सुचोधी ने भी रिया पर हुई कवरेज को लेकर सवाल खड़े किये अब बड़ी बात ये है कि रिया चकरवर्ती को तो जमानत मिल गई अब इसके बाद इस पूरे मामले में क्या होगा और आपने ये भी देखा होगा कि पिछले चार महीनों में हमारे देश के निउस चैनल्स ने इसके लावा आपको और कुछ दिखाया नहीं इसलिए पूरे देश को ये लगा कि ये सबसे बड़ी खबर है इससे बड़ी खबर 2020 की कोई और हो नहीं सकती और हमारे देश का जो मीडिया है उसे भी ये लगा कि ये 2020 की सबसे बड़ी खबर है कोरोना वाइरस से भी बड़ी खबर है सुशान सिंग राजपूर तो अब बड़ी बाती है कि चार महीने से आपको जो कुछ बताया जा रहा है जो ट्रेंड आप लगातार देख रहे हैं जिन लोगों ने इनसाफ दिलाने की कसम खाली थी अब वो सारे लोग क्या करेंगे इन सारी खबरों में एक समानता है और वो समानता है टी आर पी की रेस मीडिया के एक वर्ग ने इन सभी मामलों में अपने एजिंडे की मिलावट करके एक खास पक्ष को फाइदा पहुचाने की कोशिश की और अपने हिसाब से उन्होंने एक कहानी पहले से ही भुन ली ऐसा कुछ तबलीगी जमात के साथ भी मीडिया में हुआ था तबलीगी जमात पर मीडिया क्या कुछ नहीं बूला कोट ने अपने आदेश में मीडिया को फटकार भी लगई क्या तब मीडिया ने माफी माँगी और क्या अब रिया के मुद्दे पर मीडिया माफी माँगीगा हम आपको बताते हैं कि कोट ने क्या कहा वे ड्रग डीलर्स का हिस्सा नहीं है उसने कथित रूप से अपने ख्रीदे हुए मादक परदार्थ को धन या किसे अन्यलाब के लिए किसी और को नहीं दिया कोट ने ये भी कहा कि रिया या सुशान सिंग राजपूत के आवासों से कोई ड्रग्स परामत नहीं हुआ है कोट ने रिया को कड़ी शर्तों के साथ जमानत दी है रिया चकरवती को अपना पासपोर्ट कोट में जमा कराना हुगा रिया चकरवती को अगले दस दिन तक रोजाना मुंबाई पुलिस के पास पहुंच कर हासरी देनी होगी रिया चक्रवर्ती को एक लाख रुपे का जमानत बॉंट देना होगा रिया चक्रवर्ती कोट की अनुमती के बिना देश से बाहर नहीं जा सकी वहीं NCB की यही कोशिश चारी थी कि रिया को जमानत ना मिले खैर अब जेल से बाहर आ चुकी है रिया यह मामला शुरू तो सुशान सिंग से हुआ था और देरे देरे ड्रग्स तक आप पहुंचा रिया की जमानत पर वरिष्ट पत्रकार अजीत अंजम ने मीडिया ट्राइल को लेकर सवाल खड़े किये हैं कि रिया चक्रवर्ति को बॉम्बे हाइकोर्ट से जमानत मिल गई है एक लाख के निजी मुचलके पर जमानत मिली है करीब एक महिने तक वो लड़की जेल में रही आज वो बेल पर बाहर आई है और जब वो आई है तो इस शक्स को बेचैनी होगी परिशानी होगी क्योंकि ये शक्स खुद को जज, जूरी, जाच एजंसी और जेम्स बॉन्ड से लेकर जासूस करमचन से भी बड़ा जासूस समझता है इस शक्स के कई रिपोर्टर्स बीते साधे तीन महने से दिन रात यही एजंडा चला रहे थे कि किस तरह से रिया चक्रवर्टी को तुशान्त का कातिल ठाराया जाए लेकिन अब हुआ क्या दोस्तों इम्स की रिपोर्ट पिछले हपते सार्जनिक हुई उस रिपोर्ट में इम्स की फॉरंसिक टीम ने जिसका गठन केंदर की तरफ से किया गया जिसका गठन सीवी आई की मदद के लिए किया गया इसके लावा रिवीश ने भी अपने शो में रिया के टॉपिक पर बात की और मीडिया पर सवाल खड़े किये रिया चक्रवर्थी की गिरफतारी क्या इसलिए की गई ताकि न्यूस चैनलों को तमाशा बनाने का मौका मिले गोधी मीडिया ने जो खेल खेला है वो रिया चक्रवर्थी तक सीमित नहीं रहेगा इस घटना ने मीडिया को सुपारी गैंग में बदल दिया है सोचिए कई हफ्तों से जूटी खबरों के साथ बहस चलाई गई कई हफ्तों घंटों खबर नहीं थी तो एंकर खूदने लगा चिलाने लगा जैसे उस पर प्रेत आ गया जबानत देते वक्त बॉंबे हाई कोर्ट में जो कहा उसे सुनिल सिंग के रिपोर्ट में देख सकते हैं लेकिन रिया के साथ या रिया के बहाने जो हुआ उसे भी देखी चैनलों को लगा कर किसी भी नागरी को घेरा जा सकता है अब उसे बदनाम किया जा सकता है और जेल तक भीजवाया जा सकता है उमीद है एक दर्शक के रूप में लोग प्रैस्शित करेंगे सोचेंगे कि उन्होंने रिया चक्रवर्ती के नाम पर किस तरह की पत्रकारिता को दिन राथ समर्थन दिया देश में ऐसे मुद्दे अक्सर मीडिय को मिल जाते हैं जिसके बाद आप जनता का ध्यान बढ़काना असान हो जाता है और बाद में हम इन मुद्दों में ही वियस्थ हो जाते हैं और असल मुद्दे तो गायब ही कर दिये जाते हैं Bureau Report, Punjab Today TV